हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लाई हूँ मल्टी कलर मोदक, जो खाने में बहुत स्वादिष्ट लगते हैं, बनाने में बहुत आसान है। आप भी इनको एक बार ज़रूर ट्राई करिए। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने साठ एम एल दूध लिया है और दूध नॉर्मल टेम्परेचर का होना चाहिए। एक चम्मच घी लिया है और एक कप milk powder लिया है। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है। अभी हमने गैस चालू नहीं की है, इसको हम अभी बिना गैस बंद गैस बंद करके ये सब चीज़ों को मिक्स कर रहे हैं, जिससे लम्स ना पड़े और चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। या जैसे देखिए अब गैस बंद है और इसको जिससे आप आसानी से इसको मिक्स कर मिक्स कर सकते हैं। अब हम गैस चालू कर देंगे। अब पहले इसमें हम चार चम्मच शुगर पाउडर डालेंगे। आप टेस्ट के अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हैं, मैं थोड़ा कम डाल रही हूँ इसमें, क्योंकि milk powder ऑलरेडी मीठा होता है, इसलिए उसके अकॉर्डिंग ही शुगर डालिए। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस को हम लो फ्लेम पर रखेंगे, हाई फ्लेम पर नहीं पकाएंगे, लो फ्लेम पर ही पकाएंगे, नहीं तो जल जाएगा हमारा मिक्सर। और ये पाँच छः मिनट में ही अच्छे से डो के फॉर्म में आ जाता है और ये मोदक खाने में बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। एक बार आप ज़रूर बनाइएगा इन मोदकों को। इसमें वन टीस्पून इलायची पाउडर डाल देंगे और इन इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए हमारा बैटर थिक होता जा रहा है, देखिए काफ़ी हद तक थिक हो चुका है। देखिए डो के फॉर्म में आता जा रहा है, देखिए आ गया डो के फॉर्म में। ये कढ़ाई छोड़ने लगे तब तक इसको पकाना है। देखिए कितना कढ़ाई छोड़ने लगा है और इसको ठंडा करने रख देंगे और एक आधे घंटे के लिए फ्रिज में भी सेट करने के लिए रख देंगे, जिससे हमारा डो परफेक्टली तैयार हो जाएगा मोदक बनाने के लिए। देखिए ठंडा हो चुका है, अब हम इसको फ्रिज में सेट करने रख देंगे। उसके बाद हम इसको निकालेंगे। देखिए मैंने फ्रिज में सेट करके रख दिया था, अब इसको निकाल लेंगे। देखिए कितना अच्छे से इसकी कंसिस्टेंसी हो गई है। अब इसको चार पार्ट में हम डिवाइड कर लेंगे, क्योंकि हम चार तरीके के मोदक बना रहे हैं। इसको चार बराबर भागों में डिवाइड कर लीजिए। हमने चार भागों में डिवाइड कर लिया है। अब हम इसका पहला भाग ले लेंगे, जो हमको मोदक बनाना है उसको अलग कर लेंगे। अब इसमें हम ग्रीन फूड कलर मिक्स कर रहे हैं वन पिंच, और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये आसानी से मिक्स हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं आती है। देखिए मिक्स हो चुका है। अब हम इसको मोदक को हमने घी से ग्रीस कर दिया है। अब हम इसमें डो फिल करेंगे और डो को अच्छे से फिल करना है, कहीं से कोई स्पेस ना रहे, जिससे हमारा मोदक परफेक्टली बनके तैयार हो जाएगा। और ये बहुत आसान है बनाने में, ज़्यादा टाइम नहीं लगता इन मोदकों को बनाने में। और हम इसके अंदर गुलकंद भर देंगे। गुलकंद आपको मार्केट में या पान की शॉप पे मिल जाएगा आसानी से। इसको अच्छे से फिल कर देंगे और ऊपर से हम डो से कवर कर देंगे। हमारा देखो कवर हो चुका है। अब हम इसको मोल्ड से निकाल लेंगे।
आसानी से निकल आता है हमारा, क्योंकि हमने घी लगा दिया था। देखिए हमारा मोदक बन के तैयार हो चुका है, कितना अच्छा लग रहा है ना। इसी तरीके से हम इस ये पान वाले मोदक बना के तैयार कर लेंगे, है ना। कितना आसान पान मोदक बनाना, आप भी आपके इनको बड़ी आसानी से बना सकते हैं। चलिए हम दूसरे तरीके के मोदक बनाते हैं। ये है केसर वाला दूध लिया है मैंने, पहले ही भिगो दिया था। इसको एक ही चम्मच डाल, ज़्यादा नहीं डालना वरना हमारा डो गीला हो जाएगा। और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये हम केसर पिस्ता मोदक बना रहे हैं। अब इसको डो को इसके अंदर फिल कर लेंगे अच्छे से, आ, कहीं से भी कोई स्पेस ना रहे, जिससे हमारा मोदक परफेक्टली बनके तैयार हो जाए। देखिए डो भर लिया है। अब इसके बीच में हम पिस्ता डाल देंगे, जो हमने होल किया था उसमें किस पिस्ता भर देंगे और ऊपर से कवर कर देंगे। ये मोदक खाने में बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। देखिए बन चुका है हमारा मोदक। अब इसको भी मोल्ड से निकाल लेंगे। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है, है ना, बन के परफेक्ट तैयार। ये वाले मोदक भी हम बना के तैयार कर लेंगे इसी तरीके से। देखिए है ना कितना आसान। चलिए हम तीसरा मोदक बनाते हैं। ये बना रहे हैं हम कोको पाउडर। इसमें एक चम्मच कोको पाउडर मिक्स करेंगे और अच्छे से डो को मिक्स मिक्स कर लेंगे इसमें कोको पाउडर में। देखिए मिक्स हो चुका है हमारा। अब हम मोदक बनाते हैं। अब डो लेके हम मोदक के अंदर फिल करेंगे, उसके अंदर सांचे के अंदर। आप भी ये मोदक बना आसानी से बना सकते हैं, घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपके कोई कमेंट्स हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। देखिए हमारा मोदक बन के तैयार है। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है ना। देखिए इसी तरीके से हम कोको पाउडर के सारे मोदक तैयार कर लेंगे। अब हम चौथा फ्लेवर बना रहे हैं। इसके लिए मैंने वन चम्मच रोज़ सिरप लिया है, वन टीस्पून, ज़्यादा नहीं लेंगे वरना हमारा डो गीला हो जाएगा। अगर आपका डो गीला हो जाए तो आप उसको फ्रिज में सेट करने रख दीजिए और one pinch red food colour डाल देंगे, जिससे देखने में और भी सुंदर लगेंगे हमारे मोदक। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और डो को फिल कर देंगे। देखिए कितने आसान है ना मोदक बनाना। हमने चार तरीके के मोदक बना लिए, पता भी नहीं चला एक, और एक ही डो से। देखिए हमारा ये भी रोज़ सिरप मोदक भी तैयार है। आप भी बड़ी आसानी से बना सकते हैं। देखिए तैयार हो चुका है ना। देखिए हमने चारों तरीके के मोदक बना लिए हैं। आप भी ज़रूर बनाइएगा। Thank you.